नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे ESIC MTS और Stenographer के एग्जाम पैटर्न, सिलेबस और तैयारी आपको कैसे करना चाहिए, किन किन टॉपिक पे आपको ध्यान देना चाहिए और कट ऑफ कितना जा सकता है। जितने भी आपके डाउट है सभी कुछ को जानेंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Stenographer के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद हम MTS के बारे में चर्चा करेंगे इसी वीडियो में। तो वीडियो के अंत तक आप बने रहिएगा, ठीक है ना, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपको एक बेसिक आइडिया लग जाएगा कि आपको किस डायरेक्शन में और किस हिसाब से तैयारी करना है, ठीक है। तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं Stenographer के बारे में। तो Stenographer में केवल एक ही एग्जाम होगा और जहां पे one by four negative marking है, ठीक है, one by four negative marking है। जहां पे इंग्लिश सौ नंबर का पूछा जाएगा Stenographer में, रीजनिंग पच्चीस नंबर का पूछा जाए, पचास नंबर का पूछा जाएगा और इंग्लिश भी पचास नंबर का पूछा जाएगा। टोटल यहाँ दो सौ नंबर का एग्जाम में लिया जाएगा और दो घंटे का टाइम दिया जाएगा। बट एक चीज़ आपको ध्यान देना है कि यहाँ सेक्शनल कटऑफ होगा, इंग्लिश के लिए सत्तर मिनट है, वही मैथ्स और मैथ्स नहीं, रीजनिंग और जीए के लिए आपको पचास पचास मिनट का समय मिला मिलेगा, ठीक है। रीजनिंग और जीए, मैथ्स यहाँ पे नहीं पूछा जाएगा। मतलब दो, दो घंटे में दो सौ क्वेश्चन आपको बनाना है। एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, नेगेटिव मार्किंग वन बाई फोर होगा। केवल एक एग्जाम होगा, मतलब मेंस का एग्जाम होगा, उसके बाद ही बच्चों को शॉर्ट लिस्ट कर दिया जाएगा। मतलब यहाँ प्रीलिम्स का एग्जाम नहीं होगा, आपके पास एक ही मौका होगा। अगले हम अगले स्टेज के बारे में बात करें तो यहाँ स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट आप या तो हिंदी में दे सकते हैं, या तो आप इंग्लिश में दे सकते हैं, या हिंदी में दे सकते हैं। इंग्लिश में आपको पचास मिनट है और पीडब्ल्यूडी के लिए सत्तर मिनट, बीस मिनट ज़्यादा मिलेंगे पीडब्ल्यूडी के लिए। हिंदी में आप पैंसठ मिनट, पीडब्ल्यूडी के लिए वही नब्बे मिनट का टाइम मिलेगा। डिक्टेशन आपको दस मिनट है इन हिंदी और इंग्लिश ऑप्टेड बाई जो फॉर्म आप फिल करेंगे उसमें आपको ऑप्शन दिया जाएगा और अस्सी वर्ड पर मिनट आपका स्पीड होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ मांगा गया यहाँ पे। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे MTS के बारे में, दोनों के बारे में हम बात करेंगे कि आपको तैयारी कैसे करना है, ठीक है। MTS के बारे में बात करें तो MTS में क्वालिफिकेशन दसवीं पास है, दसवीं पास आप है तो अप्लाई कर सकते हैं। एज आपका पच्चीस साल से कम होना चाहिए, वही स्टेनो के लिए सत्ताईस साल एज होना चाहिए और ट्वेल्व पास होना चाहिए मिनिमम। अब यहाँ पे आप देखेंगे प्रीलिम्स एग्जाम में दो सौ नंबर का होगा, ये आप लोगों को पता होगा। में टोटल क्वेश्चन सौ क्वेश्चन होंगे, मतलब हर एक में पच्चीस पच्चीस नंबर का होगा और एक घंटे का समय मिलेगा आपको और one by four negative marking होने वाला है यहाँ पे, ठीक है। तो ये आप लोग का डाउट क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे आगे अगर हम बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर रीजनिंग, मतलब जो ESIC UDC का एग्जाम पैटर्न है सेम MTS का एग्जाम पैटर्न होगा, कुछ भी अलग नहीं होगा। पेपर का लेवल केवल MTS में आसान होगा, UDC में थोड़ा सा मॉडरेट लेवल देखने को मिल सकता है। और जो एग्जाम पैटर्न है मेरा जहाँ तक मानना है, और जो लास्ट ईयर एग्जाम पैटर्न था वो बैंकिंग पैटर्न था, और ये जो फॉर्म है आईबीपीएस फिल करवा रहा है तो निश्चित रूप से बैंकिंग पैटर्न होगा, मतलब ईजी होगा, ठीक है। एसएससी पैटर्न नहीं होगा। एसएससी में केवल एसएससी पैटर्न पे आपको केवल जीके पूछा जाएगा, मतलब जीए पूछा जाएगा, जो करंट अफेयर पूछा जाता है।
और बाकी सब जो होगा वो बैंकिंग पैटर्न पे होगा, जैसे पजल, डीआई, ये सब आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो उसके बारे में डिटेल में हम बात करेंगे। यहाँ देखिएगा पहले रीजनिंग आपको देखने को मिलेगा 25 क्वेश्चन, उसके बाद जीए आपको देखने को मिलेगा। जीए में करंट अफेयर नॉर्मल देखने को मिलेगा, बैंकिंग आधारित नहीं होगा, नॉर्मल जो एसएससी रेलवे में पूछा जाता है। करंट अफेयर के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, स्टैटिक जीके के 2 से 3 क्वेश्चन, क्वांट के 25 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, बहुत ही सिंपल, और इंग्लिश के 25 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। टोटल 100 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन 2 नंबर का, मतलब ये एग्जाम 200 नंबर का होगा और 1 घंटे का टाइमिंग मिलेगा आपको, ठीक है। और मेंस एग्जाम में 200 क्वेश्चन ही होंगे और वहाँ नंबर ऑफ क्वेश्चन इंक्रीज कर दिया गया, मतलब हर एक सेक्शन में 50 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। सेम आपका रीजनिंग, जीए, मैथ्स और इंग्लिश, 200 क्वेश्चन, 2 घंटे का आपको समय मिलेगा, मतलब 120 मिनट में 200 क्वेश्चन बनाना है, ठीक है। गुड अटेम्प्ट के बारे में मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। अब मैं बता देता हूं कि आप लोग को अटेम्प्ट कैसे करना है, उससे पहले मैं सिलेबस बता देता हूं, फिर लास्ट में आपको बताऊंगा कि आप लोग को कैसे तैयारी करना है या अटेम्प्ट कैसे करना है। तो यहाँ देखिएगा जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग में आपको ये पिछले साल का ESIC का एग्जाम हुआ था 2019 में, उस समय MTS और Stenographer का शायद एग्जाम नहीं हुआ था, 2016 में हुआ था MTS का एग्जाम। इससे, इसमें क्या हुआ था कि ESIC का जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग आपको देखने को मिला, जहां पे आपको बॉक्स बेस्ड पजल, 7 बॉक्स को अरेंज करना था और लीनियर सेटिंग अरेंजमेंट। इस बार भी आपको कुछ इसी तरह का मिल सकता है, 5 बॉक्स अरेंज करना हो, कम ही मतलब जो लेवल होगा MTS में वो आसान होगा, स्टेनो में भी सेम लेवल होगा रीजनिंग का, वो आसान होगा, ठीक है। स्टेनो में इस तरह का पूछ सकता है कि 8 है पर्सन को सिटिंग अरेंजमेंट में बैठाना है, सर्कुलर या लीनियर। उसके बाद आपको जो सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था सर्कुलर सिटिंग अरेंजमेंट 8 पर्सन वाला, उसके बाद sitting arrangement uncertain number of people, उसके बाद फ्लोर बेस्ड पजल। तो ये पजल और सिटिंग अरेंजमेंट जो है किसी भी एग्जाम के लिए, स्टेनो हो या फिर UDC एग्जाम, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे आप देखेंगे सर्कुलर से, यहाँ पे देखेंगे पजल आपका 25 नंबर का अगर एग्जाम होता है तो पजल आपका 10 से 13 नंबर, और वही अगर हम स्टेनो के बारे में बात करें तो पजल 20 नंबर से ज़्यादा पूछा जाएगा। पजल और सिटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन 20 नंबर से ज़्यादा होंगे स्टेनो के एग्जाम में। वहीं पे बात करें अल्फा न्यूमेरिकल सीरीज के बारे में, तो ये 5 नंबर के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। डायरेक्शन सेंस 1 नंबर या 2 नंबर का दे हो सकता है, मतलब ये सिलेबस में होगा। ये हो सकता है कि 5 नंबर का भी आ जाए स्टेनो के एग्जाम में या 3 नंबर का भी देखने को मिले। सिलोलिज्म में आपको 3 से 5 नंबर के दोनों एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ऑर्डर रैंकिंग 4 नंबर का, अल्फ़ाबेट से सीरीज 1 नंबर का और लेटर बेस्ड सीरीज 1 नंबर का, मतलब अल्फ़ाबेट पे आधारित क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इनइक्वालिटीज देखने को मिल जाएगा, इनइक्वालिटीज देखने को मिल जाएगा, ठीक है। स्टेटमेंट एजम्पशन देखने को मिल जाएगा, स्टेटमेंट पे जो आधारित क्वेश्चन होते हैं वो देखने को मिलेंगे जो रेलवे के एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो रीजनिंग का जो एग्जाम पैटर्न होगा सेम आपका ESIC UDC के जैसा होगा। अब यहाँ देखिए जो जो टॉपिक बच गया, अब एनालॉजी भी आपको अच्छे से देख के जाना है। सीरीज कंप्लीट के कंप्लीशन पे क्वेश्चन आता है, अल्फ़ाबेट या नंबर्स में आता है वो भी देख लीजिएगा। डायरेक्शन हो गया, ब्लड रिलेशन देख के जाइएगा, क्लासिफिकेशन देख के जाइएगा, डेटा सफिशिएंसी हो गया, अल्फा न्यूमेरिकल सीक्वेंशियल जो सीरीज आता है वो भी इंपॉर्टेंट है। पजल तो मैंने बता दिया, circular sitting arrangement, blood relation तो देखना ही है आप लोग को। उसके बाद अगर हम बात करें कोडिंग डिकोडिंग यहाँ छूट गया तो कोडिंग डिकोडिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको इस वर्ष से देखने को मिलने वाला है coding decoding. Arithmetic arithmetic reasoning आपको देखने को मिल सकता है, मैथमेटिकल ऑपरेशन, वेन डायग्राम से क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, वर्ड सीक्वेंस का क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, missing character, direction, test on alphabet और सीरीज। ये MTS और Stenographer दोनों के लिए मैंने बताया, तो इन सब टॉपिक को बहुत अच्छे तरीके से देख लीजिए, इससे बाहर आपसे एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। और जो मैं बता रहा हूँ, मैं मुझे विश्वास है, मैं क्या बता रहा हूँ मुझे पता है, और मैं हंड्रेड परसेंट आपको बोलता हूँ सिलेबस यही होने वाला है, ठीक है। काफ़ी लोग बोलेंगे बैंकिंग प्लस एसएससी है, बट यहाँ पे जो लेवल होगा वो बैंकिंग जैसा होगा, क्वेश्चन का लेवल बहुत ज़्यादा ईजी होने वाला है, ठीक है। खासकर MTS और Stenographer का हो सकता है UDC में आपको थोड़ा सा मॉडरेट देखने को मिल जाए, इजी ही देखने को मिलेगा, बट UDC का एक बार एग्जाम हो चुका है तो अब इन दोनों एग्जाम में आपको नॉर्मल क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे अगर हम बात करें इंग्लिश के बारे में, तो इंग्लिश में आपको एक पैसेज देखने को मिलेगा दोनों एग्जाम में, MTS और Stenographer दोनों में पैसेज देखने को मिलेगा, वो भी स्टोरी बेस्ड है। जैसे लास्ट ईयर आपको UDC में डिसऑनेस्ट मिल्कमैन और लाइफ लेसन पे आधारित दो स्टोरी बेस्ड पैसेज देखने को मिला था। और यहाँ पे आप, आप देखेंगे तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पाँच नंबर का देखने को मिला था, इजी से मॉडरेट है। उसके बाद सेंटेंस रीअरेंजमेंट है, उसके बाद क्लोज टेस्ट पाँच नंबर का, सेंटेंस करेक्शन पाँच नंबर का, एरर डिटेक्शन पाँच नंबर का और फिलर पाँच नंबर का, ठीक है। इस तरह से पच्चीस या पचास नंबर का जो क्वेश्चन बनेगा इन्हीं सब टॉपिक से बनेगा, कुछ आपको ज़्यादा करना नहीं है इंग्लिश में, इंग्लिश में आप बेहतर स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ आप देखेंगे इंप्रूव ऑफ सेंटेंस यहाँ पे है, ये सब टॉपिक आप देख लीजिएगा। इंप्रूव ऑफ सेंटेंस हो गया, सिनोनिम्स हो गया, एंटीनोम्स हो गया, उसके बाद आइटम्स फ्रेजेस को भी देख के जाइएगा, स्पेलिंग एरर है, स्पेलिंग जो मिस्टेक होता है, कॉमन एरर हो गया, <coughs> एक्टिव पैसिव हो गया, उसके बाद क्लोज टेस्ट मैंने बता ही दिया, कंप्रीहेंशन आरसी हो गया, रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन, क्लोज टेस्ट हो गया, फिलर हो गया, सिंगल डबल फिलर आ सकता है, सेंटेंस रिप्लेसमेंट पे आधारित क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। तो ये सब टॉपिक इंग्लिश में इंपॉर्टेंट है, जो टॉपिक मैंने बता दिया उनको आप अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, ठीक है। आगे देखिएगा क्वांट के बारे में, क्वांट में क्या, क्वांट केवल MTS में पूछा जाएगा, यहाँ मैंने दिखा दिया कि क्वांट केवल MTS में पूछा जाएगा, और क्वांट में जो जो टॉपिक मैं बताऊंगा वही पूछा जाएगा। जैसे कि नंबर सीरीज हो गया, नंबर सीरीज हो गया, डीआई हो गया, सिंप्लीफिकेशन हो गया जो कि आठ से पाँच नंबर का पूछा जा सकता है, उसके बाद अर्थमेटिक हो गया, ठीक है। ये केवल MTS में देखने को मिलेगा। अर्थमेटिक मतलब वर्ड प्रॉब्लम जो होते हैं, वर्ड प्रॉब्लम में क्या आ जाएगा, S S I S I C I, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद time, distance, time, work, mensuration, area volume जो होता है, एवरेज हो गया, रेशियो हो जाएगा। उसके बाद और भी कोई टॉपिक छूट रहा है यहाँ पे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो जाएगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो जाएगा। उसके बाद ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन वर्ड प्रॉब्लम नहीं आएगा, ये आपका नॉर्मल आ जाएगा, पाँच क्वेश्चन तीन क्वेश्चन इस पर पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो जो वर्ड प्रॉब्लम के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक थे वो मैंने आप लोग को बता दिया, इन सब टॉपिक को देख लीजिएगा। मिक्सर एलिगेशन हो जाएगा, ठीक है, एरिया वॉल्यूम तो मैंने बता ही दिया आप लोग को। तो इस तरह के जो टॉपिक है उनको देख लीजिएगा, वहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और रहा बात जीए का, तो जीए में आप देख लीजिएगा, जीए में दो से तीन नंबर आपके ये देखने को मिलेंगे, मतलब स्टैटिक जीके के, और अदर जो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे वो करंट अफेयर के बेसिक क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जैसे हवा महल कहाँ पे है, वर्ल्ड टीबी दिवस कब मनाया जाता है, टोबैको दिवस कब मनाया जाता है, कैपिटल ऑफ ईरान हो गया जो देश अभी हाईलाइटेड है, वुमेन हॉकी टीम का कोच कौन है, मिस वर्ल्ड 2021 कौन है, वो पूछा जा सकता है। तो ये प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चन है, इसको मैंने यूडीसी वाले अपने वीडियो में बताया हुआ है, ठीक है। तो वहाँ पे आप देख से देख सकते हैं जाके। तो दोस्तों एक अच्छा मौका है, कुल मिला के ये एसएससी बैंकिंग पैटर्न पे एग्जाम होने वाला है। एसएससी नहीं, बैंकिंग पैटर्न पे एग्जाम होने वाला है, एसएससी पैटर्न पे नहीं होगा। एसएससी के सिलेबस को आपको फॉलो नहीं करना है, जो भी सिलेबस फॉलो करना है बैंकिंग के सिलेबस को फॉलो करना है, जिसमें आपको कैलेंडर, डाइस ये सबसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, जो फिगर काउंटिंग होता है वो सब भी नहीं पूछा जाएगा, और फिगर वाला एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। ये पूरा का पूरा एग्जाम आपका बैंकिंग पैटर्न पे होना है, होना है, ठीक है। अब यहाँ देखिए स्टेनो में क्या प्लानिंग होना चाहिए। स्टेनो के लिए इंग्लिश आपका सौ नंबर का है, तो इंग्लिश के लिए सबसे पहले प्रीवियस ईयर कोई बैंकिंग का या एसएससी का भी आप ले लेंगे इंग्लिश के लिए। एमबी एमबी प्रकाशन क्या होता है, एक बुक है मेरे पास है, अजय कुमार सिंह का शायद ये बुक है, अजय कुमार सिंह एमबी प्रकाशन का ये बुक है, एमबी पब्लिकेशन का बुक है, अच्छा बुक है, तो आप उस बुक को ले सकते हैं। वहाँ से आपका पूरा इंग्लिश बहुत ही अच्छे तरीके से कवर हो जाएगा। आप एसएससी पैटर्न पे भी इंग्लिश करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बैंकिंग पैटर्न पे हालाँकि मैं सजेस्ट करूँगा, ठीक है। इंग्लिश में आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं, तो इंग्लिश को मैक्सिमाइज कीजिए। इंग्लिश को अटेम्प्ट करने के बाद आप रीजनिंग पे आइए, नहीं जीए पे आइए। जीए को अटेम्प्ट करने के बाद आप रीजनिंग पे आइए, क्योंकि रीजनिंग में टाइम लगेगा। अब यहाँ दो घंटे का समय दिया जा रहा है, तो दो घंटे में मान के चलिए कि जीए आप पे पंद्रह मिनट में बना सकते हैं। पंद्रह मिनट में जीए बना लीजिएगा, और मान लीजिए कि सौ क्वेश्चन आपको बनाने हैं तो सौ क्वेश्चन पचपन मिनट में आपने, पचपन नहीं पैंसठ मिनट में सौ क्वेश्चन बनाए इंग्लिश के, क्योंकि इंग्लिश में ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं। तो ये आपका कितना मिनट खराब हो गया, ये आपका कितना मिनट खराब हो गया, ये आपका अस्सी मिनट खराब हो गया। अब बच्चा चालीस मिनट में, चालीस मिनट में आराम से आप रीजनिंग के पचास क्वेश्चन बना सकते हैं। तो ये तो प्लानिंग होना चाहिए। अटेम्प्ट सबसे पहले जीए को कीजिए, जीए को कीजिए, जीए के बाद इंग्लिश को कीजिए, इंग्लिश के बाद आप नंबर तीन पे रीजनिंग को कीजिए। स्कोरिंग के जो सेक्शन है इसमें रीजनिंग है और इंग्लिश है, यहाँ से आप कट ऑफ को क्लियर कर सकते हैं। जीए भी कुछ अच्छा होना चाहिए तभी जाके एग्जाम निकलेगा, तीनों सेक्शन अच्छा होगा तभी आप एग्जाम निकाल सकते हैं। अगला हम बात करें स्किल टेस्ट के बारे में, तो स्किल टेस्ट के लिए आपको अभी से तैयारी करना होगा। ये स्किल टेस्ट अगर अभी से नहीं करते तो आप फाइनल सिलेक्शन नहीं ले पाएंगे, केवल कट ऑफ क्लियर कर पाएंगे। तो स्किल टेस्ट में टाइम लगता है, कम से कम छः महीने अगर आप अच्छे से तैयारी करते हैं तो, और अगर आप नॉर्मल तैयारी करते हैं तो एक साल आपको अच्छे से सीखने में लगता है, क्योंकि यहाँ पे आना जरूरी नहीं है, आपको स्पीड भी लाना है, 80 वर्ड पर मिनट स्पीड भी लेके आना है, तो ये भी चीज़ आपको ध्यान देना है। ESIC अब MTS का देखेंगे तो MTS में सबसे पहले आपको क्या करना होगा, MTS में सबसे पहले मैं बता दूं, MTS में सबसे पहले आपको रीजनिंग अच्छा करना होगा, क्योंकि रीजनिंग में से 25 में से 25 लाया जा सकता है, ठीक है। अटेम्प्ट कीजिए एग्जाम में नंबर वन में जीए को अटेम्प्ट कीजिए सबसे पहले, क्योंकि यहाँ टाइम कम लगेगा और इस, आपके पास एक घंटे का समय है, तो कोशिश कीजिए 10 मिनट में जीए को, 10 मिनट में 10 मिनट में इंग्लिश को, ठीक है। तो 20 मिनट आपका चला गया, अब बचा 40 मिनट है, तो 22 मिनट मैथ्स को दे दीजिए, 18 मिनट रीजनिंग को दे दीजिए, ठीक है। इससे ज़्यादा आप या इससे कम नहीं दीजिएगा, इतना दीजिएगा। आप आराम से यहाँ रीजनिंग में 25 क्वेश्चन बना सकते हैं। मैथ्स भी बहुत आसान होता है, मैथ्स में 20 क्वेश्चन आपका कहीं नहीं जा रहा है, 20 नंबर आप आसानी से बना सकते हैं अगर आपने तैयारी किया तो। जीए में आप 25 के 25 भी बना सकते हैं अगर आपको आइडिया है तो, और इंग्लिश में 25 के 25 आसानी से बनाएंगे क्योंकि क्वेश्चन का लेवल बहुत आसान होगा। तो इस तरह से आप अटेम्प्ट कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और जैसे मैंने बताया कि सबसे पहले जीए, फिर इंग्लिश, फिर रीजनिंग और उसके बाद सबसे लास्ट में मैथ्स के लिए 22 मिनट का समय बचा लीजिए, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे MTS के लिए, मेंस के लिए भी यही पैटर्न को फॉलो कीजिएगा। मेंस में आपको जीए अटेम्प्ट करना है, फिर उसके बाद इंग्लिश अटेम्प्ट करना है, फिर रीजनिंग अटेम्प्ट करना है, फिर आपको क्वांट। अब यहाँ दो सौ, दो सौ नंबर का एग्जाम होगा, 120 मिनट टाइम होगा, तो आपको क्या करना है कि जीए में 50 क्वेश्चन है, 50 क्वेश्चन बनाने में मान लीजिए कि 20 मिनट आपने दे दिया, ठीक है। जीए में 50 क्वेश्चन है, 50 क्वेश्चन बनाने में 20 मिनट दे दिया आपने, ठीक है, अच्छे से बनाया आपने, 20 मिनट लगा दिया। अब आपके पास 100 मिनट बचे, अब 100 मिनट बचे तो 20 मिनट इंग्लिश में भी लगा दिया आपने, इन दोनों को 40 मिनट में किसी भी तरह कर लिया आपने। अब आपके पास 80 मिनट बचे तो 40 मिनट मैथ्स को दे दिया, 40 मिनट रीजनिंग को दे दिया, ठीक है। रीजनिंग को 35 मिनट भी दे सकते हैं, मैथ्स को 45 मिनट, क्योंकि रीजनिंग 35 मिनट इनफ है। अगर आपने अच्छे से तैयारी किया तो रीजनिंग में ज़्यादा टाइम लगता नहीं है, 35 मिनट में आप बना सकते हैं, ठीक है। अब पर कोशिश कीजिए कि अटेम्प्ट जो है, मैंने गुड अटेम्प्ट आप लोगों को नहीं बताया प्रीलिम्स में, प्रीलिम्स में गुड अटेम्प्ट आप कोशिश कीजिए। चलिए ये लास्ट में बताऊंगा, पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि करना कैसे कैसे है। अब देखिए यहाँ पे जो जो टॉपिक मैंने यहाँ बताया सिर्फ इन्हीं को अच्छे से तैयारी कीजिए और इन्हीं से, इनसे बाहर पूछा नहीं जाएगा, इन्हीं से क्वेश्चन आपको घुमा फिरा के पूछे जाएंगे, ठीक है। तो सिलेबस तो मैंने बता दिया। अब सवाल ये है कि MTS में कितना अटेम्प्ट होना चाहिए और स्टेनो में कितना अटेम्प्ट होना चाहिए। तो सबसे पहले हम MTS के बारे में बात करेंगे, सबसे पहले हम MTS के बारे में बात करेंगे। प्रीलिम्स में 100 क्वेश्चन है, 100 क्वेश्चन में कम से कम आप सोचिए कि 85 क्वेश्चन आपको बना के आना है, 60 मिनट 85 क्वेश्चन। अब 85 में मान लीजिए कि 5 क्वेश्चन इंग्लिश के गलत हो गए, तो 5 क्वेश्चन इंग्लिश के गलत हो गए, फिर भी आपके 70।
के आसपास नंबर हो जाएंगे, 78 से ज़्यादा मतलब कितना हो जाएंगे, न-, 90, 79 के आसपास, मतलब 80 के आसपास स्कोर लाने का सोचिए, क्योंकि लेवल वही आसान होगा। मान लीजिए 75 भी आता है तो भी कहीं ना कहीं से सेफ हो सकते हैं, क्योंकि 2 से गुना होगा तो ये 150 होगा और इसमें नॉर्मलाइजेशन भी होता है। तो मिनिमम तो 150 लाने का सोचिए। और जो मेरे हिसाब से कट ऑफ है 150 से लेके 155 के बीच में कट ऑफ आपको देखने को मिलेगा, चाहे आप UDC का एग्जाम दें, चाहे आप ESI MTS का एग्जाम दें। वही बात करें मेंस के बारे में, तो मेंस में आप सोचिए कम से कम 125 नंबर लाने का, ठीक है। मेंस में 125 नंबर लाने का सोचिए, हो सकता है कि 125 में आप सेफ हो जाएंगे, वहाँ पे एक नंबर का एक क्वेश्चन है। अब हम बात करेंगे Stenographer में। Stenographer में अगर हम बात करें, Stenographer में स्टेनो, ठीक है, स्टेनो में क्या हो जाएगा, स्टेनो में आपके पास है यहाँ पे 200 क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। तो रीजनिंग में तो आपके 50 से में से 45 आ जाएंगे, इतना आसान रीजनिंग होता है। जीए में मान लीजिए कि आप 30 ही लेके आते हैं तो ये हो गया 75 नंबर, ठीक है। जीए में 30 नंबर लेके आते हैं तो ये 75 हो गया। उसके बाद इंग्लिश बच गया, तो इंग्लिश में आपको 70 लेके आना होगा, मतलब ये दोनों मिला के 145 तक जाना होगा। इंग्लिश में 70 के आसपास लाना होगा, जो कि आसानी से ला सकते हैं, मतलब 145 से 150 तक जाइए, आप बिल्कुल सेफ होंगे। 140 में भी सेफ होंगे, बट वहाँ पे थोड़ा सा रिस्क, रिस्क है, यहाँ पे 150 के आसपास लेके आते हैं तो वहाँ पे आप सेफ होंगे, ठीक है। क्योंकि ये जॉब बहुत अच्छा है, सभी को करना होता है, तो एसएससी से ज़्यादा कंपटीशन इसमें आपको देखने को मिलेगा। और 150 लेके आते हैं स्टेनो में, तो ये मुझे लगता है कि गुड, अ, मार्क्स होगा। और अटेम्प्ट आप कीजिए कम से कम, इंग्लिश में तो 90 क्वेश्चन बना ही दीजिए, रीजनिंग में 45 क्वेश्चन बना दीजिए, और जीए में भी आप 40 क्वेश्चन बना दीजिए, ठीक है। तो अटेम्प्ट होना चाहिए 85, मान लीजिए 90, 175, 170 प्लस आपका अटेम्प्ट होना चाहिए, ठीक है। वो भी एक्यूरेसी के साथ। अगर 170 आपने अटेम्प्ट किया है, अगर आपको अपने ऊपर डाउट है तो 180, 185 बनाने का सोचिए, क्योंकि ये क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। अगर नहीं बना पा रहे हैं तो आपकी तैयारी में कुछ कमी है, ठीक है। तो मैं, मैंने आपको फिर से बता दूं, यहाँ पे जो मेरे हिसाब से जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो सकता है किसी भी जोन के लिए, MTS के लिए 155 मुझे लगता है कि सेफ होगा। 155 से जो भी मार्क्स आ जाए आपका सेफ होगा किसी भी शिफ्ट में। और स्टेनो के लिए 145 से अगर आपका आता है तो ये मुझे लगता है सेफ हो सकता है, ठीक है। तो इतने मार्क्स लाने का आप कोशिश कीजिए। और किसी भी वीडियो, किसी भी टॉपिक पर आप लोग को वीडियो चाहिए तो कमेंट करके मुझे बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.